मैंने एक एक शब्द बताने की कोशिश की है, जो भी कठिन वर्ड था मैंने उसका हिंदी जरूर बताया है आपको। हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम कक्षा दस इंग्लिश प्रोज का फर्स्ट चैप्टर यानी the enchanted pool का लाइन बाय लाइन करके हिंदी एक्सप्लेनेशन करना सीखेंगे, जिसको चक्रवर्ती राजगोपालचारी जी ने लिखा है। चक्रवर्ती राजगोपालचारी एक भारतीय वकील, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, राजनीतिज्ञ तथा लेखक भी थे। इस चैप्टर का नाम है the enchanted pool, जिसका हिंदी अर्थ होगा जादुई तालाब। इंचेंटेड का अर्थ होता है जादुई और पुल का मतलब होता है तालाब। इस तरह से हो जाएगा जादुई तालाब। सबसे पहले मैं आपको इस चैप्टर का थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं ताकि आपको कहानी पहले से ही थोड़ा सा समझ में आ जाए। बैकग्राउंड जानना ना स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले आप इस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। इस पूरे चैप्टर में Mahabharat की एक छोटी सी कहानी का वर्णन है जो पांडवों के साथ उनके वनवास में घटित होती है। पांडव यानी युधिष्ठिर, अर्जुन, भीम, नकुल और सहदेव, इन पांच भाइयों को पांडवों के नाम से जाना जाता है। मैं पहले ही आपको बता देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन न रहे। होता यह है कि पांडवों को वन में भटकते भटकते बहुत तेज प्यास लगती है और फिर सबसे बड़े भाई युधिष्ठिर के कहने पर छोटे भाई सहदेव एक वृक्ष पर चढ़कर देखते हैं कि आसपास कहीं पानी का स्रोत है या नहीं। सहदेव को कुछ दूरी पर एक तालाब दिखता है। वह नीचे आकर युधिष्ठिर से बताते हैं तो युधिष्ठिर नकुल को पानी लेने के लिए उस तालाब की ओर भेजते हैं। अब बहुत देर बाद नकुल पानी लेकर वापस नहीं आते हैं तो फिर युधिष्ठिर सहदेव को भी उनके तलाश में भेज देते हैं। वो भी पानी लेकर नहीं लौटते हैं। उसके बाद अर्जुन को युधिष्ठिर भेजते हैं उनके तलाश में। काफ़ी देर हो जाता है, अर्जुन भी अपने भाइयों के साथ वापस नहीं आते हैं और अंतिम में युधिष्ठिर भीम को भी अपने भाइयों को देखने के लिए भेज देते हैं। अब जब कुछ देर बाद भीम भी वापस लौट कर नहीं आते हैं तो युधिष्ठिर को बड़ी चिंता होती है। चिंता और प्यास से व्याकुल युधिष्ठिर भी उसी तालाब की ओर चल देते हैं जिधर उनके भाई गए होते हैं। अब युधिष्ठिर तालाब पर क्या देखते हैं, उनका सामना यक्ष से कैसे हो जाता है और यक्ष उनसे किन किन प्रश्नों को पूछता है और क्यों पूछता है, तथा क्या युधिष्ठिर अपनी बुद्धिमत्ता से यक्ष के सभी प्रश्नों का जवाब दे पाते हैं, वास्तव में यक्ष कौन रहता है और वह तालाब पर क्यों आया हुआ रहता है, इन सारे प्रश्नों का जवाब आपको इस चैप्टर को पढ़ने के बाद पता चल जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन करना सीखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। राइटर लिखते हैं, Yudhishthir waited for his brothers in anxiety and thirst. Chapter का शुरुआत यहाँ से है। युधिष्ठिर वेटेड, वेटेड मतलब होता है प्रतीक्षा करना। युधिष्ठिर प्रतीक्षा कर रहे थे फॉर his brothers, अपने भाइयों का, इन एंग्जाइटी चिंता में, एंड थ्रस्ट प्यास में। मतलब युधिष्ठिर अपने भाइयों का प्यास और चिंता में प्रतीक्षा कर रहे थे। एंग्जाइटी मतलब होता है चिंता। क्या चिंता करते हैं? Can they have been subjected to a curse, are they still wandering about in the forest in search of water. Can they have been subjected to a curse, क्या वे किसी साप के प्रभाव के अधीन हो सकते हैं? सब्जेक्टेड का मतलब होता है प्रभाव के अधीन होना और कर्स का मतलब साप होता है। आर अथवा are they still wandering, क्या वे अभी तक भटक रहे हैं। वॉन्डरिंग का मतलब होता है भटकना। इन the forest, जंगल में, इन सर्च ऑफ वाटर, पानी की खोज में, अथवा क्या वे अभी भी जंगल में पानी की खोज में भटक रहे हैं। Can they have fainted or died of thirst. Can they have fainted, क्या वे मूर्छित हो सकते हैं, अथवा डाइड ऑफ थ्रस्ट, प्यास के कारण मर सकते हैं। ये सब युधिष्ठिर सोच रहे हैं कि क्या वे किसी सांप के प्रभाव के अधीन में हो सकते हैं, अथवा वे अभी तक पानी की तलाश में जंगल में भटक रहे हैं, अथवा क्या वे मूर्छित हो गए या फिर प्यास के कारण मर गए। ये सब युधिष्ठिर सोच रहे हैं। आगे देखिए, unable to bear these thoughts, इन विचारों को सहन करने में असमर्थ होकर, अनेबल मतलब असमर्थ, बियर मतलब सहन करना, इन विचारों को सहन करने में असमर्थ होकर, and driven by an overpowering thirst, और एक तीव्र प्यास के कारण, ओवर पावरिंग मतलब तीव्र, he gave up, उन्होंने छोड़ दिया, वेटिंग प्रतीक्षा करना, and started out to look for his brothers and the pool. And started out और निकल पड़े, to look for his brothers अपने भाइयों को खोजने के लिए। लुक फॉर का मतलब होता है खोजना, स्टार्टेड आउट का मतलब होता है निकल पड़ना, एंड the pool और तालाब को। मतलब इन विचारों को सहन करने में असमर्थ होकर और तीव्र प्यास के कारण उन्होंने प्रतीक्षा करना छोड़ दिया और अपने भाइयों को तथा तालाब को खोजने के लिए निकल पड़े। Hoping that he might find them, ये आशा करते हुए कि वो उन्हें पा सकेंगे। मतलब इस पूरे पैसेज में राइटर लिखते हैं कि युधिष्ठिर चिंता और प्यास से अपने भाइयों की प्रतीक्षा कर रहे थे। युधिष्ठिर चिंता कर रहे थे कि क्या वे किसी सांप के प्रभाव के अधीन में हो गए अथवा अभी तक जंगल में पानी की तलाश में भटक रहे हैं, अथवा क्या वे मूर्छित हो गए या फिर प्यास के कारण मर गए। और इन विचारों को सहन करने में असमर्थ होकर और एक तीव्र प्यास के कारण उन्होंने प्रतीक्षा करना छोड़ दिया और अपने भाइयों को तथा तालाब को खोजने के लिए निकल पड़े, ये आशा करते हुए कि वह उन्हें पालेंगे। अगला पैसेज देखते हैं। Yudhishthira proceeded in the direction his brothers had taken. Yudhishthira proceeded, Yudhishthir आगे बढ़े, प्रोसीड का मतलब होता है आगे बढ़ना। युधिष्ठिर आगे बढ़े in the direction his brothers, अपने भाइयों की दिशा में, हैड टेकन जिधर वो गए थे। मतलब युधिष्ठिर उसी दिशा में आगे बढ़े जिधर उनके भाई गए हुए थे। And kept on walking through tracts, और जंगल के क्षेत्र से चलना जारी रखे। केप्ट ऑन का मतलब जारी रखना और ट्रैक्ट्स का मतलब जंगल का क्षेत्र। Full of bear and spotted deer and big forest birds, जो फुल ऑफ भरा हुआ था वाइल्ड बियर जंगली भालुओं से, स्पॉटेड डियर चितकबरे हिरणों से, एंड बिग फॉरेस्ट बर्ड्स और बड़ी जंगली पक्षियों से। मतलब जो जंगल था जिस रास्ते से युधिष्ठिर जा रहे थे वो जंगल भरा हुआ था। किन से भरा हुआ था? वाइल्ड बियर जंगली भालुओं से, स्पॉटेड बियर चितकबरे हिरणों से, एंड बिग फॉरेस्ट बर्ड और बड़ी जंगली पक्षियों से। Till he came upon a beautiful green meadow around a pool of clear water. He came वह आए, upon a beautiful green meadow एक सुंदर हरे चारागाह पर। मीडो का मतलब होता है चारागाह। Around a pool of clear water जो एक स्वच्छ पानी के तालाब के चारों ओर था। मतलब एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ, युधिष्ठिर उसी दिशा में आगे बढ़े जिधर उनके भाई गए हुए थे और जंगली भालुओं, चितकबरे हिरणों तथा बड़ी जंगली पक्षियों से भरे हुए जंगल के क्षेत्र से होकर चलना जारी रखे। उसके बाद वह एक स्वच्छ पानी के तालाब पर पहुंचे जिसके चारों ओर एक सुंदर हरा चारागाह था।
But when he saw his brothers lying there like flagpole, unable to restrain his grief, he lifted his voice and wept. But लेकिन when he saw, जब उन्होंने देखा, his brothers अपने भाइयों को, lying पड़े हुए, like their flagpole, वहाँ पर एक खंभे की तरह, फ्लैगपोल का मतलब होता है खंभा, unable to restrain his grief, restrain मतलब रोकना, अपने दुख को रोकने में असमर्थ होकर, ग्रीफ यानी दुख, अपने दुख को रोकने में असमर्थ होकर he lifted his voice and wept, वो जोर जोर से रोए। मतलब इस पैसेज में राइटर लिखते हैं कि युधिष्ठिर उसी दिशा में आगे बढ़े जिधर उनके भाई गए हुए थे, और जंगली भालुओं, चितकबरे हिरणों तथा बड़ी जंगली पक्षियों से भरे हुए जंगल से होकर चलते हुए वह एक स्वच्छ पानी के तालाब पर पहुंचे जिसके चारों ओर एक सुंदर हरा चारागाह था। लेकिन जब वहां उन्होंने अपने भाइयों को खंभे की तरह पड़े हुए देखा तो अपने दुख को रोकने में असमर्थ होकर वह जोर जोर से रोने लगे। अब आगे देखते हैं। He touched the face of Bhim and Arjun as they lay so still, silent and mourned. He touched उन्होंने स्पर्श किया, उन्होंने छुआ, the face चेहरे को, of Bhim and Arjun, Bhim और अर्जुन के, उन्होंने भीम और अर्जुन के चेहरे को छुआ, as they lay so still silent, जो अभी तक चुपचाप लेटे हुए थे, एंड मॉर्न्ड, और उन्होंने शोक व्यक्त किया। मार्ड का मतलब होता है विलाप करना या फिर शोक व्यक्त करना। क्या विलाप करते हैं Yudhishthir? Was this to be the end of all our woes? Just when our exile is about to end you have been taken away, even the god have forsaken in my misfortune. मतलब युधिष्ठिर विलाप करते हैं, was this to be the end, क्या यहीं पर अंत होना था, ऑफ ऑल our ओज, हमारे सभी प्रतिज्ञाओं का, ओज का मतलब प्रतिज्ञा होता है। युधिष्ठिर विलाप करते हैं कि क्या यहीं पर हमारे सभी प्रतिज्ञाओं का अंत होना था। Just when our exile about to end, जब हमारा वनवास समाप्त होने वाला है, एग्जाइल का मतलब वनवास होता है, you have taken away, तुम लोग मुझसे दूर चले गए। Even the gods have forsaken me in my misfortune, even यहाँ तक कि गॉड्स ईश्वर ने भी, फॉरसेकन मी मुझे छोड़ दिया, इन माई मिसफॉर्च्यून मेरे दुर्भाग्य में, यहाँ तक कि ईश्वर ने भी मेरे दुर्भाग्य में मुझे छोड़ दिया। मतलब युधिष्ठिर विलाप करते हैं कि क्या यहीं पर हमारे सभी प्रतिज्ञाओं का अंत होना था, जब हमारा वनवास अंत होने वाला है तो तुम लोग मुझसे दूर चले गए, और यहाँ तक कि ईश्वर ने भी मुझे मेरे दुर्भाग्य में छोड़ दिया। अब आगे देखते हैं, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है ये। As he looked at their mighty limbs, as he looked जैसे ही उन्होंने देखा, एट their mighty limbs उनके शक्तिशाली हाथों और पैरों पर, लिम्स का मतलब होता है हाथ पैर, now so helpless जो अब इतने असहाय थे, जैसे ही उन्होंने उनके शक्तिशाली हाथों और पैरों को देखा जो अब इतने असहाय थे, ही सैडली वंडर्ड उन्होंने दुखपूर्वक आश्चर्य किया, सैडली मतलब दुखपूर्वक, वंडर्ड आश्चर्य करना। Who could have been powerful enough to kill them, who could have been powerful enough कौन इतना पर्याप्त शक्तिशाली हो सकता है, टू किल देम जो उन्हें मार सके। मतलब वह दुखपूर्वक आश्चर्य करते हैं, कौन? युधिष्ठिर। युधिष्ठिर दुखपूर्वक आश्चर्य करते हैं कि कौन इतना शक्तिशाली हो सकता है जो इन्हें मार सके। Then he too descended into pool drawn to the water by an overpowering thrust.
Then तब ही टू डिस्केंडेड, वह भी उतरे, इनटू पुल तालाब में। डिस्केंडेड का मतलब उतरना होता है। Drawn to the water by an overpowering thirst, पानी को पीने के लिए एन ओवर पावरिंग थ्रस्ट एक तीव्र प्यास से, मतलब तब वह भी तालाब में उतरे अपने तीव्र प्यास को बुझाने के लिए। एट वंस तुरंत, एट वंस का मतलब तुरंत होता है। The voice without form have warned, the voice आवाज़, विदाउट फॉर्म बिना रूप के, वार्न चेतावनी दी। मतलब जैसे ही वह तालाब में पानी पीने के लिए उतरे तुरंत बिना रूप की एक आवाज़ उन्हें चेतावनी दी। अब चेतावनी क्या देती है आगे देखिए। Your brothers died because they did not heed my words, तुम्हारे भाई मारे गए, because क्योंकि, they did not heed उन्होंने ध्यान नहीं दिया, my words मेरे शब्दों पर। हीड का मतलब होता है ध्यान देना। तुम्हारे भाई मारे गए क्योंकि उन्होंने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया। They tried to drink water without answering my question. They tried उन्होंने प्रयास किया, टू ड्रिंक पीने का, वाटर पानी, विदाउट आंसरिंग my question बिना मेरे प्रश्नों का उत्तर दिए। वे बिना मेरे प्रश्नों का उत्तर दिए पानी पीने का प्रयास किया। Do not follow them उनका अनुसरण मत करो। फॉलो मतलब होता है अनुसरण करना। Answer my question first and then you can quench your thirst. Answer my question first पहले मेरे प्रश्नों का उत्तर दो, एंड then और तब, you can quench your thirst तब तुम अपना प्यास बुझा सकते हो। क्वेंच का मतलब होता है प्यास बुझाना। This pool belongs to me यह तालाब मेरा है। ये स्टेटमेंट बिना रूप वाले आवाज़ की है। बिना रूप वाला आवाज़ युधिष्ठिर से क्या कहता है कि तुम्हारे भाई मारे गए क्योंकि उन्होंने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया, उन्होंने बिना मेरे प्रश्नों का उत्तर दिए पानी पीने का ट्राइड प्रयास किया। Do not follow them उनका अनुसरण मत करो। Answer my question first and then you can quench your thirst पहले मेरे प्रश्नों का उत्तर दो और तब तुम अपना प्यास बुझा सकते हो। This pool belongs to me यह तालाब मेरा है। आगे देखते हैं। It did not take Yudhishthir a moment to understand that these could be none other than the words of a yaksha. It did not take Yudhishthir a moment to understand इसे समझने के लिए युधिष्ठिर ने एक पल भी नहीं लिया। मोमेंट का मतलब होता है पल। दैट की these could be none other यह कोई और नहीं हो सकता, than the words of a yaksha एक यक्ष के शब्दों के अलावा। मतलब युधिष्ठिर ने इसे समझने में एक भी पल नहीं लगाया कि ये शब्द एक यक्ष के शब्दों के अलावा और किसी का नहीं हो सकता। एंड गेस्ड और अनुमान लगाया। गेस का मतलब होता है अनुमान लगाना। What had happened to his brothers कि उनके भाइयों के साथ क्या हुआ है। It took him no time to see a possible way of bringing them back to life और उनको जीवित करने के लिए एक संभव रास्ता देखने में भी उन्होंने समय नहीं लगाया। He said to the bodiless voice उन्होंने बिना रूप वाले आवाज से कहा। बॉडीलेस यानी बिना रूप का या फिर निराकार। प्लीज आस्क your questions कृपया अपने प्रश्न पूछिए। The voice put questions rapidly one after another. The voice put questions आवाज ने प्रश्नों को रखा, रैपिडली बहुत तेजी से, वन आफ्टर अनदर एक के बाद एक, यानी उस आवाज ने एक के बाद एक प्रश्नों को बहुत तेजी से रखा। रैपिडली का मतलब होता है तेजी से। अब प्रश्न क्या पूछता है ध्यान दीजिएगा यहाँ से। What rescues man in danger, मतलब यक्ष प्रश्न पूछता है what rescue man in danger, खतरे में मनुष्य को कौन बचाता है? युधिष्ठिर जवाब देते हैं करेज यानी साहस। By the study of which science does man become wise, मतलब किस विज्ञान के अध्ययन से मनुष्य बुद्धिमान हो जाता है? युधिष्ठिर जवाब देते हैं not by studying any shastra, किसी शास्त्र का अध्ययन करने से नहीं डज मैन बिकम वाइज आदमी बुद्धिमान होता है, यानी किसी शास्त्र का अध्ययन करने से आदमी बुद्धिमान नहीं होता। It is by association with the great in wisdom that he gets wisdom. Association का मतलब होता है संगति। बुद्धिमान लोगों की संगति करने से ही उसे बुद्धिमत्ता प्राप्त होती है। यानी जब यक्ष पूछता है by the study of which science does man become wise, मतलब किस विज्ञान के अध्ययन से मनुष्य बुद्धिमान हो जाता है, तो युधिष्ठिर जवाब देते हैं not by studying any shastra does man become wise, किसी शास्त्र का अध्ययन करने से मनुष्य बुद्धिमान नहीं होता। It is by association with the great in wisdom that he gets wisdom, महान लोगों की संगति करने से ही, बुद्धिमान लोगों की संगति करने से ही मनुष्य बुद्धिमान हो जाता है। द यक्ष आस्क्ड, यक्ष ने पूछा, what is swifter than wind, हवा से भी तेज क्या है? युधिष्ठिर जवाब देते हैं माइंड यानी मन या फिर दिमाग। फिर यक्ष पूछता है what is more faded than a dried straw, एक सूखे हुए तिनके से भी अधिक मुरझाया हुआ क्या है? फेडेड यानी मुरझाया हुआ। युधिष्ठिर जवाब देते हैं ये सारो स्ट्रिकन हार्ट, एक दुख से मारा हुआ हृदय। फिर यक्ष पूछता है what befriends a traveller, एक यात्री का साथी कौन होता है? युधिष्ठिर जवाब देते हैं लर्निंग यानी ज्ञान। Who is the friend of one who stay at home, यानी वह एक मित्र कौन होता है जो घर पर रहता है? यक्ष पूछता है युधिष्ठिर से। युधिष्ठिर जवाब देते हैं the wife यानी पत्नी। Who accompanies a man in death, मृत्यु में आदमी का साथी कौन होता है? ए कंपनी मतलब होता है साथी। युधिष्ठिर जवाब देते हैं धर्म। That alone accompanies the soul in its solitary journey after death, मतलब धर्म ही एलोन ए कंपनीज अकेला साथी होता है the soul आत्मा का in its solitary journey after death, मृत्यु के बाद सुनसान यात्रा में। मतलब जब यक्ष पूछता है मृत्यु में मनुष्य का साथी कौन होता है, तो युधिष्ठिर जवाब देते हैं धर्म। धर्म ही मृत्यु के बाद आत्मा की सुनसान यात्रा में अकेला साथी होता है। सोल का मतलब होता है आत्मा, सॉलिटरी यानी सुनसान। Which is the biggest vessel, सबसे बड़ा बर्तन क्या है? यक्ष पूछता है, ध्यान दीजिएगा कि सबसे बड़ा बर्तन क्या है? The earth यानी पृथ्वी। युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि पृथ्वी which contains all within itself is the greatest vessel. Which contains जो संजोए रखती है, ऑल विद इन इटसेल्फ सबको अपने अंदर, is the greatest vessel, यही सबसे बड़ा बर्तन है। युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि पृथ्वी सबसे बड़ा बर्तन है जो सबको अपने अंदर संजोए रखती है। कंटेंट्स मतलब होता है संजोए रखना या फिर बनाए रखना। What is happiness, ये फिर प्रश्न करता है कि what is happiness, प्रसन्नता क्या है? युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि happiness is the result of good conduct, यानी अच्छे आचरण का परिणाम ही प्रसन्नता है। What is that by giving up which man becomes loved by all, यक्ष प्रश्न करता है कि what is that, वह क्या है, बाय गिविंग अप which, जिसको छोड़ देने से man becomes loved by all, आदमी सबका प्रिय हो जाता है। मतलब यक्ष प्रश्न करता है कि वह क्या है जिसको छोड़ देने से आदमी सबका प्रिय हो जाता है। युधिष्ठिर जवाब देते हैं प्राइड यानी घमंड।
For if man gives up being proud he will be loved by all. अगर आदमी, अगर मनुष्य घमंड करना गिव अप छोड़ दे, he will be loved by all, वह सबका प्रिय हो जाएगा। What is the loss which yields joy not sorrow. यक्ष पूछता है युधिष्ठिर से कि what is the loss, क्या हानि है, विच जो यील्ड्स प्रदान करती है जॉय खुशी, नॉट सारो दुख नहीं। यानी ऐसी कौन सी हानि है जो प्रसन्नता प्रदान करती है, दुख नहीं, या फिर वह कौन सी हानि है जिसको नष्ट हो जाने से प्रसन्नता प्राप्त होती है, दुख नहीं। तो युधिष्ठिर जवाब देते हैं एंगर यानी क्रोध। If we give up being angry we will no longer he subjected to sorrow. यदि हम गिव अप छोड़ दें बीइंग एंग्री नाराज होना, यदि हम नाराज होना छोड़ दें, we will no longer he subjected to sorrow, हम लंबे समय तक दुख के संपर्क में नहीं रहेंगे। गिव अप हर जगह आ रहा है, इसका मतलब होता है छोड़ देना। फिर यक्ष प्रश्न करता है कि what is that by giving up which a man becomes rich, कि वह क्या है, what is that वह क्या है, बाय गिविंग अप which जिसको छोड़ देने से ए मैन एक आदमी बिकम्स रिच धनवान हो जाता है। यानी वह क्या है जिसको छोड़ देने से मनुष्य धनवान हो जाता है। युधिष्ठिर जवाब देते हैं डिजायर यानी इच्छा। If man gives up being greedy, यदि आदमी लालची होना छोड़ दे, ग्रीडी मतलब होता है लालची, he will becomes wealthy, वह धनवान हो जाएगा। वेल्दी मतलब होता है धनी या फिर धनवान। What makes one a real Brahmin, it is birth, good conduct or learning, answer decisively. यक्ष पूछता है कि what makes one a real Brahmin, एक वास्तविक ब्राह्मण क्या बनाता है? Is it birth, क्या यह जन्म है, गुड कंडक्ट अच्छा आचरण है, और लर्निंग या फिर ज्ञान है। आंसर डिसिसिवली स्पष्ट रूप से उत्तर दो। डिजाइसिवली मतलब होता है स्पष्ट रूप से। युधिष्ठिर जवाब देते हैं birth and learning do not make one a real Brahmin, यानी जन्म और ज्ञान एक वास्तविक ब्राह्मण नहीं बनाते हैं। गुड कंडक्ट एलोन डज, यानी अच्छा आचरण ही एक वास्तविक ब्राह्मण बनाता है। However learned a person may be, he will not be a Brahmin without giving up bad habits. However learned a person may be, एक व्यक्ति कितना भी ज्ञान प्राप्त कर ले, he will not be a Brahmin, वह एक ब्राह्मण नहीं बनेगा, without giving up bad habits, बिना अपनी बुरी आदतों को छोड़े। यानी युधिष्ठिर बताते हैं कि जन्म और ज्ञान एक ब्राह्मण नहीं बनाते, अच्छा आचरण ही एक ब्राह्मण बनाता है। यहाँ तक कि कोई व्यक्ति कितना भी ज्ञान प्राप्त कर ले वह एक ब्राह्मण नहीं हो पाएगा बिना अपनी बुरी आदतों को छोड़े। Even though he may be learned in four Vedas, यहाँ तक कि वह चारों वेदों का ज्ञानी ही क्यों न हो जाए। फोर वेदास यानी चार वेद, वेद चार होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। A man of bad conduct falls to a lower class, एक बुरे आचरण का मनुष्य, एक बुरे आचरण का आदमी निम्न जाति में गिर जाता है, निम्न जाति में गिना जाता है। लोअर क्लास निम्न जाति या फिर निम्न श्रेणी। What is the greatest wonder in the world, फिर ये अच्छे सवाल करता है युधिष्ठिर से कि what is the greatest wonder in the world, संसार में सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है। वंडर का मतलब होता है आश्चर्य। युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि every day man see creatures depart to Yam's kingdom and yet those who remain want to live for ever. यानी एवरी डे प्रत्येक दिन मैन मनुष्य सी देखते हैं क्रिएचर्स प्राणियों को, डिपार्ट जाते हुए, प्रस्थान करते हुए, टू यम्स किंगडम यम के लोक को, यम राज्य को, यानी प्रत्येक दिन मनुष्य प्राणियों को यम के राज्य को जाते हुए देखते हैं। डिपार्ट का मतलब होता है प्रस्थान करना या फिर जाना। And yet those who remain, और फिर भी, इट का मतलब होता है फिर भी, those who remain जो बचे हुए रह जाते हैं, रिमेन का मतलब होता है बचे हुए रहना। वांट टू लिव फॉरएवर, हमेशा के लिए जीवित रहना चाहते हैं, फॉरएवर हमेशा के लिए। This truly is the greatest wonder, वास्तव में यह सबसे बड़ा आश्चर्य है। यानी युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि प्रत्येक दिन मनुष्य प्राणियों को यमलोक जाते हुए देखते हैं और फिर भी जो बचे रह जाते हैं वो हमेशा के लिए जीवित रहना चाहते हैं। वास्तव में यही सबसे बड़ा आश्चर्य है। दस इस प्रकार the Yaksha put many questions and Yudhishthira answered them all. यक्ष ने बहुत से अधिक प्रश्नों को रखा और युधिष्ठिर ने उन सभी का उत्तर दिया। इन the end, और अंत में द यक्ष आस्क्ड, यक्ष ने पूछा, ओ किंग, हे राजन, one of your dead brother, तुम्हारे मरे हुए भाइयों में से कोई एक, can now be revived, अब जीवित हो सकता है। यानी अंत में यक्ष ने पूछा कि हे राजन, तुम्हारे मरे हुए भाइयों में से कोई एक जीवित हो सकता है। Who do you want to come back to life, तुम पुनः किसे जीवित करना चाहते हो। आगे देखिए युधिष्ठिर ने क्या उत्तर दिया। It took Yudhishthira a moment to think, यानी युधिष्ठिर ने एक पल के लिए सोचा, एंड then, और तब, ही विश्ड, वह इच्छा प्रकट किए, दैट की the cloud complexioned lotus eyed broad chested and long armed Nakul lying like a fallen ebony tree might arise. यानी the cloud कॉम्प्लेक्सियन्ड मेघवर्ण वाला, लोटस आइड कमल नयनों वाला, ब्रॉड चेस्टेड चौड़ी छाती वाला, लॉन्ग आर्म्ड नकुल लंबी बाहों वाला, नकुल, लाइंग जो पड़ा हुआ है, लाइक ए फॉलन एबोनी ट्री एक गिरे हुए आबनूस के वृक्ष की तरह, माइट राइज उठ बैठे या फिर जीवित हो जाए। यानी युधिष्ठिर ने एक पल के लिए सोचा और तब उन्होंने इच्छा प्रकट की। विष्ट का मतलब होता है इच्छा व्यक्त करना। दैट की मेघवर्ण वाला, कमल नयनों वाला, चौड़ी छाती वाला, लांग आर्म्ड यानी लंबी बाहों वाला नकुल जो गिरे हुए आबनूस के वृक्ष की तरह पड़ा हुआ है उठ बैठे या फिर जीवित हो जाए। The Yaksha was pleased at this and asked Yudhishthira. The Yaksha was pleased at this, यक्ष इस पर प्रसन्न था। प्लीज्ड का मतलब होता है प्रसन्न, एंड आस्क्ड युधिष्ठिर, और युधिष्ठिर से पूछा, क्या पूछता है? Why did you choose Nakul in preference to Bhim, तुमने भीम के अतिरिक्त नकुल को क्यों चुना? Who has the strength of sixteen thousand elephant, जिसके पास सोलह हजार हाथियों का बल है। I have heard that Bhim is most dear to you, मैंने सुना है कि भीम तुम्हें बहुत प्रिय है। एंड why not Arjun, और अर्जुन को क्यों नहीं? Who strength in arms, जिसके भुजाओं की शक्तियों में is your protection, तुम्हारी रक्षा है। Tell me why you choose Nakul, मुझे बताओ कि तुमने नकुल को क्यों चुना, rather than either of these two, इन दोनों के अतिरिक्त। यानी यक्ष इस पर प्रसन्न था और युधिष्ठिर से पूछा कि तुमने भीम के अलावा नकुल को क्यों चुना, जिसके पास सोलह हजार हाथियों का बल है। मैंने सुना है कि भीम तुम्हें बहुत प्रिय है, और अर्जुन को क्यों नहीं चुना, जिसके भुजाओं की शक्ति में तुम्हारी रक्षा है। प्रोटेक्शन मतलब रक्षा। मुझे बताओ कि तुमने इन दोनों के अतिरिक्त नकुल को क्यों चुना। अब युधिष्ठिर क्या बताते हैं यक्ष को? युधिष्ठिर रिप्लाइड, युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, ओ यक्ष, हे यक्ष, धर्म is only shield, अब युधिष्ठिर क्या बताते हैं यक्ष को? युधिष्ठिर रिप्लाइड, युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, ओ यक्ष, हे यक्ष, dharma is only shield of man, धर्म ही आदमी का कवच है। शील्ड का मतलब होता है कवच, सुरक्षा कवच। And not Bhim or Arjun, Bhim और अर्जुन नहीं। If dharma is given up, यदि धर्म छोड़ दिया जाए, मैन will be ruined, आदमी बर्बाद हो जाएगा या फिर आदमी का नाश हो जाएगा। Kunti and Madri were the two wives of my father. अब युधिष्ठिर बताते हैं यक्ष से कि कुंती और माद्री मेरे पिता की दो पत्नियां थी। I am alive a son of Kunti, मैं कुंती का एक पुत्र एलाइव जीवित हूँ। एंड सो और इसलिए she is not completely bereaved, वह पूर्ण रूप से शोक संतप्त नहीं होगी। बिरीव्ड का मतलब होता है शोक संतप्त होना। इन the order that, इसी क्रम में कि the scale of justice, न्याय का तराजू में भी इवन समान हो सके। I ask that Madri son Nakul may revive, मैंने माद्री के पुत्र नकुल को जीवित होने के लिए कहा। यानी युधिष्ठिर जवाब देते हैं कि हे यक्ष, धर्म ही आदमी का एक रक्षा कवच है, भीम और अर्जुन नहीं। यदि धर्म छोड़ दिया जाए तो आदमी का नाश हो जाएगा। कुंती और माद्री मेरे पिता की दो पत्नियां थीं। I am alive a son of Kunti, मैं कुंती का एक पुत्र जीवित हूँ, इसलिए वह पूर्ण रूप से शोक संतप्त नहीं होगी। और इसी क्रम में कि न्याय का तराजू समान हो सके, मैंने माद्री के सन नकुल को जीवित होने के लिए कहा। The Yaksha was most pleased with Yudhishthira's impartiality. यक्ष युधिष्ठिर की निष्पक्षता पर बहुत प्रसन्न था। इम्पार्टियलिटी मतलब होता है निष्पक्षता। एंड ग्रांटेड और प्रदान कर दिया दैट कि all his brothers would come back to life, कि उनके सभी भाई पुनः जीवित हो जाएं। यानी यक्ष युधिष्ठिर की निष्पक्षता पर बहुत प्रसन्न था और वह उनके सभी भाइयों को जीवन दान प्रदान कर दिया। It was Yama the lord of death. अब राइटर यहाँ लिखते हैं कि it was Yama the lord of death, यह मृत्यु के देवता यम थे, who had taken the form of the Yaksha, जो यक्ष का रूप धारण कर लिए थे, सो that ताकि he might see Yudhishthir and test him, वह युधिष्ठिर को देख सकें और उनका परीक्षा ले सकें। He embraced Yudhishthir and blessed him, वह युधिष्ठिर को गले से लगाए और उनको आशीर्वाद दिया। इम्ब्रेस का मतलब होता है गले से लगाना। Then तब ही डिसअपियर्ड, वह विलुप्त हो गए या फिर गायब हो गए। यानी यह मृत्यु के देवता यम थे जो यक्ष का रूप धारण कर लिए थे ताकि वह युधिष्ठिर को देख सकें और उनका परीक्षा ले सकें। उन्होंने युधिष्ठिर को गले से लगाया और उनको आशीर्वाद दिया और फिर विलुप्त हो गए या फिर गायब हो गए। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर आज समाप्त हो गया। मैंने एक एक शब्द बताने की कोशिश की है, जो भी कठिन वर्ड था मैंने उसका हिंदी जरूर बताया है आपको। उम्मीद है अब आपको इस चैप्टर में कहीं भी डाउट नहीं रह गया होगा। फिर भी अगर आपको कहीं डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट करके निसंकोच पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अगला चैप्टर भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ को लगातार लाता रहता हूँ। धन्यवाद।